हेलो दोस्तों and welcome back my channel. अभी दोस्तों मेरे पास बहुत सारे सवाल आ रहे हैं कि भाई shiba inu के बाद कौन सा Inu Coin अच्छा परफॉर्म कर सकता है, उनके बारे में कुछ बताइए। क्या अभी हमें Inu Coin में इन्वेस्ट करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए, या फिर shiba inu coin अभी आपको और अच्छा खासा प्रॉफिट दे सकता है और दे सकता है तो अभी हमें shiba inu coin को कहां पर बाय करना चाहिए, इस चीज के बारे में आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। तो चलिए जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं। पर शुरू करने से पहले अगर आपको मेरे से कुछ पूछना है, पर्सनली बात करना है, तो आप मेरे को नीचे Instagram पे फॉलो कर सकते हैं। और अगर आपने अभी तक हमारा TELEGRAM चैनल ज्वाइन नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप फॉलो कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों, अगर हम shiba inu coin की बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं अभी भी shiba inu coin top ten के अंदर अपना रैंक बनाया हुआ है। और अगर हम इसके प्राइस की बात करें तो अभी इसकी प्राइस खतरे में नहीं आई है। आप यहाँ पर देख सकते हैं चौदह परसेंट का पंप हमें shiba inu coin में देखने को मिला है, जहां पर इसकी प्राइस है zero point double zero double zero seven two seven eight dollar. अगर दोस्तों हम इसका एक टेक्निकल एनालिसिस देखें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैंने इससे पहले भी आपके साथ ये वाला चार्ट शेयर किया था। दोस्तों यहाँ पर आप एक चीज का ध्यान कीजिएगा कि मैंने आपको कहां पर बाय करने के लिए कहा था। देखिए ये वाला जो सपोर्ट बन रहा है इस पर मैंने आपको बाय करने के लिए कहा था और यहाँ पर कल इसकी प्राइस टेस्ट करने के लिए आई थी, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो इस जगह पर अगर आपने बाय किया होगा तो यहाँ से देख सकते हैं अच्छी खासी ग्रीन कैंडल बनी है। तो अगर आपने यहाँ पर इसको बाय किया होगा तो यहाँ पर आप प्रॉफिट में हो गए होंगे। अगर आपने बाय नहीं किया है तो अगर यहाँ पर दोबारा से इसका प्राइस यहाँ पर टेस्ट करने आता है तो आप बाय कर सकते हैं। कहां पर zero point double zero double zero five seven one zero यहाँ पर अगर आपको shiba inu coin मिलता है तो आप पच्चीस परसेंट यहाँ पर shiba inu coin को बाय कर सकते हैं। बाकी आप पचहत्तर परसेंट बचा के रखिएगा, क्योंकि मान लीजिए अगर यहाँ से प्राइस नीचे जाती है, लेकिन हाँ प्राइस नीचे जाने की चांसेस बहुत ज्यादा कम है। क्योंकि दोस्तों मैं आपको बता दूं, यहाँ पर आप एक चीज देखेंगे, काफी अच्छी खासी ग्रीन कैंडल देखने को मिली और फिर इस सपोर्ट को यहाँ पर टेस्ट करने के बाद एक रेड कैंडल देखने को मिली और ये जो रेड कैंडल है इसने यहाँ पर नीचे इस वाले सपोर्ट को टेस्ट किया, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। और टेस्ट करने के बाद फिर से एक ग्रीन कैंडल देखने को मिली है और फिर से इस वाला जो सपोर्ट है यहाँ से रिजेक्शन मिला और उसके बाद इसका प्राइस नीचे आया और नीचे आने के बाद कहां पर टेस्ट किया, इस वाले सपोर्ट को, और टेस्ट करने के बाद दोबारा से ग्रीन कैंडल देखने को मिली। तो दोस्तों जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया कि ये जो सपोर्ट है ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल कर रहा है और इसी को यहाँ पर टच करके बार बार ऊपर जा रहा है। तो अगर आपको shiba inu coin यहाँ पर मिलता है जो कि है zero point double zero double zero five six two six dollar पे यहाँ पर आपको मिलता है, तो आप इसको सही में बाय कर सकते हैं। बाकी दोस्तों जब यहाँ पर इसकी प्राइस ऊपर जाती है तो वहां पर बहुत सारे लोग कहते हैं अभी हम लोग shiba inu coin को बाय कर लें या फिर नहीं। तो देखिए यार, अगर आप इसके हाई पे बाय करोगे तो रिस्क हमेशा बना रहेगा, लेकिन अगर आप सपोर्ट पे बाय करते हैं तो काफी ज्यादा चांसेस रहते हैं कि इसका प्राइस ऊपर जाए। लेकिन दोस्तों यहाँ पर ये वाला जो सपोर्ट बना हुआ है ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया है, यहाँ से काफी बार इसको पहले भी रिजेक्शन मिल चुका है। तो ये वाला जो सपोर्ट यहाँ पर बन रहा है इसको ब्रेक करना होगा अगर इसको ऊपर जाना है तो। अगर दोस्तों ये वाला सपोर्ट ये ब्रेक कर देता है तो इसका प्राइस आपको इस वाले जोन में देखने को मिल सकता है। ये वाला जो येलो लाइन मैंने बना रखी है यहाँ तक इसका प्राइस जा सकता है। लगभग देखा जाए तो zero point double zero zero one one eight six nine dollar. बाकी दोस्तों shiba inu को लेकर काफी अच्छी न्यूज निकल के आई है, जिसको देखकर लग रहा है कि ये वाला जो सपोर्ट है इसको ये ब्रेक कर देगा। जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं एक और बड़ा नाम shiba inu के साथ जुड़ चुका है। 1817 मिलियन shiba inu को बाय किया गया है। कौन, किसने बाय किया है? Rapper and American comedian Funny Mike इनका नाम है। इन्होंने 1817 मिलियन shiba inu को बाय किया है, जिसकी प्राइस है लगभग 60,000 डॉलर। यहाँ पर आप ये चीज देख सकते हैं। तो दोस्तों ये shiba inu के जो होल्डर्स हैं उनके लिए काफी अच्छी बात है, क्योंकि दोस्तों जितने बड़े-बड़े नाम shiba inu के साथ जुड़ते जाएंगे shiba inu की प्राइस उतना ऊपर चलती चली जाएगी। बाकी दोस्तों shiba inu को लेकर एक फेक न्यूज भी निकल के आई है, जिसको मैंने TELEGRAM पर भी शेयर किया था, आपने देखा होगा। यहाँ पर बोला जा रहा है कि टेस्ला जो है वो एक्सेप्ट करने वाली है shiba inu को। तो दोस्तों आप लोग जानते हैं कुछ दिन पहले एलोन मस्क ने ट्वीट किया था और उन्होंने बताया था कि मैंने shiba inu में एक पैसा भी इन्वेस्ट नहीं किया है। उनका इन्वेस्टमेंट है dogecoin में, इथीरियम में, बिटकॉइन में। तो दोस्तों टेस्ला तो इसको एक्सेप्ट करेगी नहीं, आज तक उन्होंने dogecoin को एक्सेप्ट किया नहीं, फिर shiba inu को कैसे एक्सेप्ट करेगी। तो पहले dogecoin, फिर उसके बाद कहीं जाकर shiba inu का नंबर शायद से ही आ पाएगा या फिर नहीं आएगा। तो इन सब फेक न्यूज से आप बचकर रहिएगा। बाकी दोस्तों अब हम बात करते हैं उन चारों इनू कॉइन्स के बारे में। अब दोस्तों हमारा जो इनू करके पहला कॉइन है वो है फ्लॉकी इनू। फ्लॉकी इनू की प्राइस की बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं zero point double zero zero two two eight three dollar इसकी प्राइस चल रही है। अगर हम इसके सप्लाई की बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं 9400 बिलियन फ्लॉकी की सप्लाई चल रही है। अगर हम शिबा की बात करें तो शिबा की सप्लाई काफी ज्यादा है अगर हम कंपेयर करते हैं फ्लॉकी से, इसलिए आपको फ्लॉकी की प्राइस शिबा से थोड़ा ज्यादा देखने को मिलती है। दोस्तों आप लोगों को याद होगा कि एलोन मस्क ने यहाँ पर एक ट्वीट किया था जहां पर इन्होंने फ्लॉकी वर्ड का यूज किया था और साथ में यहाँ पर एक फोटो डाली थी जो कि मैच करता है शिबा वाले कुत्ते से। तो इस ट्वीट के वजह से यहाँ पर जो फ्लॉकी Inu Coin है उसमें काफी अच्छा खासा पंप देखने को मिला था और इसी ट्वीट के वजह से shiba inu coin में भी अच्छा खासा पंप देखने को मिलता है। हालांकि एलोन मस्क जब भी ऐसा कोई पंप करते हैं मीम कॉइन के लिए या फिर dogecoin के लिए, ये तो पता नहीं चलता है, लेकिन उसका फायदा मिलता है जितने भी मीम कॉइन है उनको, वो सारे कॉइन अच्छा खासा पंप करते हैं। और अगर आप फ्लॉकी इनू का टेक्निकल एनालिसिस देखते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं फ्लॉकी इनू ने भी काफी अच्छा खासा परफॉर्म किया है अगर आप हाल फिलहाल में देखते हैं तो। तो अब बात आती है दोस्तों कि इसको यहाँ पर बाय करना चाहिए या फिर नहीं। तो देखिए दोस्तों अभी यहाँ पर आप मार्केट पे इसको जाके देखेंगे तो अभी ये आपको ज्यादा कोई बड़े एक्सचेंज पे देखने को नहीं मिलता है। ज्यादा से ज्यादा ये आपको गेट डॉट आई ओ पे देखने को मिल जाता है। यहाँ से आप चाहें तो इसको बाय कर सकते हैं और कोई बड़े एक्सचेंज पे आपको ये देखने को नहीं मिलता है। और हाँ, ये आपको अभी Bitmart में भी देखने को नहीं मिलता है। तो एक चीज आप यहाँ पर ध्यान रखिएगा, हो सकता है इसको यहाँ पर Bitmart पे लिस्ट करवा दिया जाए और अगर दोस्तों यहाँ पर ऐसा होता है तो फ्लॉकी इनू में भी अच्छा खासा आपको प्राइस मूवमेंट देखने को मिल सकता है। बाकी दोस्तों अगर आपने इस कॉइन को होल्ड करके रखा हुआ है तो आप इसको होल्ड करके रखिए, क्योंकि दोस्तों ये कॉइन अभी आपको और अच्छा खासा प्रॉफिट बना के दे सकता है। हालांकि बाय करने का टाइम तो अभी नहीं है, अभी आप इसको बाय मत कीजिएगा, हो सकता है इसका प्राइस अभी और नीचे आए तो आप इसको बाय कर सकते हैं। लगभग आप इसको बाय कीजिएगा zero point तीन zero one five zero zero dollar पे। यहाँ पर अगर इसका प्राइस आता है तो आप इसको जरूर से बाय कर सकते हैं। बाकी दोस्तों हमारा जो अगला कॉइन है वो है kishu inu. Kishu inu के बारे में मैंने पहले भी एक वीडियो बना रखी है, अगर आपने नहीं देखी है जाके देख सकते हैं। यहाँ पर हम इसके प्राइस की बात करें तो ओहो, इसके प्राइस तो काफी कम है, मतलब zero point double zero double zero double zero double zero six four three three dollar इसकी अभी प्राइस चल रही है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं चौबीस परसेंट का डंप आपको देखने को मिला है। अगर आपने इससे पहली वाली वीडियो देखी होगी तो वहां पर मैंने आपको कहा था कि पार्ट वाइज आप इसको बाय कीजिएगा, लगातार आप इसको बाय मत कीजिएगा। मैंने ये भी कहा था कि इसका प्राइस हो सकता है नीचे जाए, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर प्राइस काफी तेजी से ऊपर गया था और वहां पर मैंने आपको कहा था कि जिसका प्राइस जितना तेजी से ऊपर जाता है उसका प्राइस उतना तेजी से नीचे आता भी है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब आपको इसको बाय करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए, तो अगर आप इसको बाय करना चाहते हैं तो यहाँ पर कर सकते हैं, लेकिन कहाँ पर, इस वाले एरिया में अगर ये आता है zero point zero zero four nine five three dollar पे ये आता है तो आप इसको यहाँ पर बाय कर सकते हैं। और हाँ, हमेशा इसको पार्ट वाइज में बाय कीजिएगा, क्योंकि दोस्तों हो सकता है इसका प्राइस यहाँ पर भी देखने को मिल जाए, इसलिए दोस्तों आप यहाँ पर हल्का बाय कीजिएगा और उसके बाद यहाँ पर हो सकता है इसका जो प्राइस है अगर अच्छी खबर कोई आती है तो यहाँ से इसका प्राइस दोबारा से ऊपर जाए। ज्यादा पैसा लेकिन आपको नहीं लगाना है, मैंने इससे पहली वाली वीडियो में भी आपको बताया था। अब दोस्तों हमारा जो अगला कॉइन है वो है लवली इनू। लवली इनू को लेकर मेरे पास बहुत सारे कमेंट आए हैं, क्योंकि दोस्तों लवली इनू अगर आप तीन से चार महीने पहले देखेंगे तो इसका भी काफी ज्यादा अच्छा हाइप बना हुआ था, लेकिन उसके बाद क्या हुआ कि इसका हाइप धीरे धीरे खत्म हो गया। और अगर हम इसके प्राइस की बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं zero point double zero double zero double zero five one zero seven dollar इसकी अभी प्राइस चल रही है। अगर दोस्तों हम इसकी कम्युनिटी की बात करें तो अभी अभी इसकी कम्युनिटी भी बनना शुरू हुई है। और हाँ, अगर आप इसके पोस्ट देखेंगे तो हाँ, अभी इसके पोस्ट रेगुलर नहीं आ रहे हैं। तो देखिए दोस्तों, क्या हमें इसको बाय करना चाहिए या फिर नहीं। देखिए कुछ खास प्रोजेक्ट ये मेरे को देखने को नहीं मिलता है, लेकिन आप यहाँ पर देख सकते हैं ये आपको कोई बड़े एक्सचेंज पे देखने को नहीं मिलता है।
आप इसको पैन केक स्वैप से जाके स्वैप कर सकते हैं या फिर Bitmart पे ये आपको देखने को मिल जाएगा। लेकिन हाँ, एक एक्सचेंज यहाँ पर गायब दिख रहा है जो कि है गेट डॉट आई ओ। तो हो सकता है लवली Inu Coin भी आपको जल्द ही गेट डॉट आई ओ पे लिस्ट किया जाए, जिसके वजह से आपको लवली Inu Coin में भी पंप देखने को मिले। लेकिन अगर दोस्तों हम यहाँ पर ट्विटर पे आए तो यहाँ पर इनके जो पोस्ट है वो रेगुलर नहीं हो रहे हैं और अभी ये ट्विटर पे एक्टिव नहीं है। तो इसको देखकर तो मेरे को नहीं लगता कि लवली इनू का प्राइस अभी आपको पंप होता हुआ देखने को मिले। तो आप चाहें तो लवली Inu Coin को साइड में रख सकते हैं, लवली इनू को इग्नोर कीजिए। अब बढ़ते हैं इसके अगले वाले कॉइन पे। अब दोस्तों हमारा जो अगला कॉइन है वो है अकीता इनू। अकीता इनू की मार्केट कैप की बात करें तो मार्केट कैप यहाँ पर गायब है, इसके बारे में कुछ भी नहीं बताया गया है। लेकिन बात करें अकीता इनू किस टाइप का कॉइन है तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं Akita Inu is a meme based and 100% decentralised community experiment, यानी ये एक प्योरली मीम कॉइन है और ये 100% डिसेंट्रलाइज्ड कम्युनिटी का है। और ये क्लेम करता है कि हमने आधा सप्लाई विटालिक बटन को दे दी है और आधा सप्लाई हमने यूनिस्वैप पूल में लॉक कर दिया है ताकि वो बंद होता जाए। अब दोस्तों अगर आप इसका ट्रेडिंग व्यू चार्ट देखेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं पहले इसका मार्केट में काफी ज्यादा हाइप बना था, लेकिन उसके बाद जीरो एकदम इसका प्राइस नीचे आ गया। और यहाँ पर आप देखेंगे, अभी आप यहाँ पर देखेंगे तो अच्छी खासी रैली आपको देखने को मिली थी। जब मीम कॉइन का सीजन चल रहा है तो उस टाइम में इसमें अच्छा खासा रैली देखने को मिला है, लेकिन यहाँ से करेक्शन मिला है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आप एक चीज गौर कीजिएगा कि जितने भी मीम कॉइन है, जब शिबा ने करेक्शन लिया उसके बाद जितने भी मीम कॉइन है सब ने एक साथ करेक्शन लिया। तो दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया कि अगर यहाँ पर shiba inu coin pump करता है, एएमसी इसको एज अ पेमेंट एक्सेप्ट करता है, तो ये दोबारा से पंप हो सकता है। और अगर ये पंप होता है तो बाकी सारे मीम कॉइन आपको पंप होते हुए देखने को मिलेंगे। लेकिन अब मैं अगर आपको अपने हिसाब से बताऊं तो मैं अकीता इनू को बाय नहीं करूंगा और ना ही लवली इनू को बाय करूंगा। मैं यहाँ पर बाय करूंगा kishu inu को और फ्लॉकी इनू को, क्योंकि दोस्तों kishu inu जो है ट्विटर पे काफी ज्यादा एक्टिव है, मतलब काफी ज्यादा एक्टिव है और इसकी जो प्राइस है उसमें भी आपको अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिल रहा है और मार्केट में भी इनकी हाइप काफी ज्यादा बढ़ी हुई है। तो फ्लॉकी इनू और kishu inu को आपको बाय करना चाहिए फाइनली, अगर मैं आपको अपने हिसाब से बताऊं तो, अगर मेरे को बाय करना होगा तो। तो ये दोनों कॉइन को आप चाहें तो बाय कर सकते हैं मेरे हिसाब से। लेकिन दोस्तों एक चीज का आप यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि इनमें कम से कम पैसा लगाया जाए तभी सही रहेगा। मतलब वो पैसा लगाइए कि अगर वो पैसा डूब भी जाता है तब भी आपको कोई फर्क ना पड़े, और अगर वहां से वो प्रॉफिट देता है टू एक्स थ्री एक्स तो आप वहां से अपना प्रॉफिट बुक करते रहिएगा। तो दोस्तों यही थी एक छोटी सी वीडियो, आशा करता हूँ कि आपको ये पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक कीजिएगा, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल कर दीजिएगा। हम मिलेंगे आपको ऐसे वीडियो में। Bye bye, see you next time.